जय श्री राम। भारतीय संस्कृति में सनातन धर्म के अंतर्गत हिंदू धर्म में अक्षत्रिय धर्म से अपभ्रंश हुए खत्री समाज में एक सरनेम आता है सेठ। सेठों का गोत्र क्या है? ये सेठ कहाँ से आए? सेठों का गोत्र जो है वो वत्स है, निर्विवाद रूप से, इसमें किसी प्रकार का कोई विवाद नहीं है। एक बात ध्यान रखें, को कुछ लोग कौशल कश्यप आदि बोल देते हैं, नहीं, सेठों का जो गोत्र है वो <clears throat> वत्स है। इनके पांच प्रवर होते हैं, जैसा कि आश्वलायन सूत्र में उत्तरा भाग में लिखा है, छः बटा दस बटा छः में ये बात लिखी हुई है। जामदग्न्य वत्सों के पंच प्रवर हैं, भृगु, च्यवन, आप्रवान, औरव और जमदग्नि, ये पंच <clears throat> प्रवर कहलाते हैं। तो इनके जो ब्राह्मण हैं वो कुमरिये ब्राह्मण हैं, कुमरिया भी बोल देते हैं, कुमरिये ब्राह्मण हैं। इनके भी गोत्र और प्रवर यही हैं। और जो सेठों की कुल देवी जो है चंडिका माता कही जाती हैं। एक बार फिर दोहराना चाहूंगा अपनी बात को, सेठ उपनाम की कुल देवी चंडिका देवी हैं। सेठों का गोत्र वत्स है। इनके कुल पुरोहित कुल ब्राह्मण जो है वो कुमड़िये गोत्र के हैं, सेम गोत्र है और सेम ही प्रवर होता है। हमेशा पूजा पाठ जप कर्म आदि जो है अपनी जाति के लिए निश्चित ब्राह्मण से ही करवाने चाहिए, क्योंकि एक तो उनको हमारे रीति रिवाजों के बारे में ज्ञान होता है, दूसरा ये उनका अधिकार है। हमारा दान आदि जो लिया जाता है उसके पुण्य फल की प्राप्ति हमें तब होती है जो कि हमारे पूर्वजों द्वारा निश्चित ब्राह्मण को हम दान देते हैं या उनसे हम कर्म पूजा पाठ आदि करवाते हैं। तो हमेशा अपने जाति के लिए निश्चित ब्राह्मण, जैसे कि सेठों के लिए ब्राह्मण कुमड़िया, यानी कि कुमरिया, कुमरिया भी बोलते हैं, कुमरिया, कुमरिया गोत्र के जो ब्राह्मण होते हैं वही पूजा पाठ करने के, दान आदि लेने के अधिकारी होते हैं। तो आप <clears throat> की कुलदेवी फिर दोहराना चाहूंगा, चंडिका देवी। बीराजी महाराज सेठों के कुल देवता कहे जाते हैं। जय श्री राम, जय जय सीताराम, जय जय हनुमान।